Hello my dear students, आप लोगों का इस नए क्लास में स्वागत है। आज के हम अपनी इस नए क्लास में हम टॉपिक स्टार्ट करने वाले हैं Special Economic Zones. क्या स्टार्ट करने वाले हैं? स्पेशल इकोनॉमिक जोन, जो काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, SEZ। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है, आपके लगभग हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम से पूछे जाते हैं। अब देखो क्वेश्चन अराइज होता है कि Special Economic Zones क्या होते हैं। देखो जोन्स का मतलब क्या होता है? एरिया, ठीक है। इकोनॉमिक का मतलब इकोनॉमी की जो ज्यादा सही हो, बोलते हैं ना भाई ये इकोनॉमिक है, मतलब कि थोड़ा सा ऐसे समझो टिकाऊ है, सस्ता वाला है। स्पेशली जो बनाए गए हैं, ऐसे जो स्पेशली कुछ एरियाज बनाए गए थे इकोनॉमिकली जो सही हो, उन एरियाज को क्या बोला गया? Special economic zones. अब क्वेश्चन ये था कि ये बनाया क्यों गया था, क्या रीजन था। तो पहले हम बुक का समझते हैं कि क्या इसमें लिखा गया है। इंट्रोड्यूस फ्रॉम फर्स्ट अप्रैल 2000। तो सबसे पहली बात जो आपको याद रखनी है, जो स्पेशल इकोनॉमिक जोन था ये इंट्रोड्यूस कब किया गया था? फर्स्ट अप्रैल 2000 को इंट्रोड्यूस किया गया था। इसका रीजन क्या था? What was the purpose? What was the purpose? To attract foreign investors. याद रखना है कि जो हमारे फॉरेन इन्वेस्टर्स है उनको अट्रैक्ट करना था, and to develop control free environment. Clear है? अब यहाँ पे देखो क्या बोला, इनका पर्पस था फॉरेन इन्वेस्टर्स को यहाँ पे अट्रैक्ट करना और एक ऐसा एनवायरनमेंट क्लियर, ऐसा एनवायरनमेंट क्लियर क्रिएट करना जहां पे ज्यादा कंट्रोल नहीं हो। अब क्वेश्चन ये अराइज होता है कि ये सारी चीजें पॉसिबल कैसे हैं? क्या वो लोग पागल है जो यहाँ पे आते रहेंगे? क्योंकि सिर्फ अगर कंट्रोल फ्री एनवायरनमेंट मिलेगा तो उससे फायदा नहीं है, और भी क्या मतलब ये कंट्रोल फ्री एनवायरनमेंट में है क्या एक्चुअली में? तो यहाँ पे कुछ बातें इंक्लूड की गई थी, तो वो मैं आपको ऐड कर देता हूँ। जैसे कि हम लोग जो गवर्नमेंट थी हमारी, उन लोगों ने ट्राई किया कि इनको वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज प्रोवाइड करें, ठीक है। वर्ल्ड क्लास फैसिलिटीज का मतलब जो भी रिक्वायरमेंट्स होती है, लाइक मान लो रोड्स हो गए, ठीक है, या अदर टैक्सेशन बेनिफिट्स हो गया, वो सारी वर्ल्ड क्लास होनी चाहिए, तो बढ़िया होना चाहिए, ठीक है। फिर उसके अलावा क्या था, इनको एक्सेप्शन दिया गया था। किसमें एक्सेप्शन दिया गया था वो मैं बता देता हूँ, in payment of tax, in payment of tax. अब क्वेश्चन ये है कि टैक्स में कैसा बेनिफिट इनको मिला था। तो जो टैक्स में बेनिफिट मिला था ये बहुत इंटरेस्टिंग था। इंटरेस्टिंग क्या, मैं यहाँ पे लिख देता हूं नीचे। सबसे पहले इनको ये बोला गया कि भाई इनिशियल पीरियड में, ठीक है, इनका जो इनिशियल पीरियड होगा, इनिशियल पीरियड्स, इनिशियल पीरियड में पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट टैक्स जो होगा वो फ्री होगा, यानी कि टैक्स फ्री होगा पूरा का पूरा हंड्रेड परसेंट, राइट। फिर ये बोला गया कि उसके बाद के बाद में मतलब जब इसे पांच साल का टाइम दे दिया है तो उस पांच साल के बाद भी जब टैक्स लगेगा ना तो सिर्फ फिफ्टी परसेंट ही टैक्स लगेगा। मतलब जो भी टैक्स रूल रेट होगा, लाइक अदर जगह का टेन परसेंट तो आपको सिर्फ फाइव परसेंट पे करना है, अदर अगर ट्वेंटी तो आपको सिर्फ टेन परसेंट पे करना है, इस तरह से। क्लियर है? पहले तो हंड्रेड परसेंट टैक्स फ्री था, बाद में फिफ्टी परसेंट टैक्स फ्री कर दिया। तो ये था इनका मेन रीजन लोगों को इन्वाइट करने का। अब जब लोग यहाँ पर आएंगे, जैसे जो अदर कंट्रीज वाले हैं, जब ये सारी चीजें लालच देखेंगे, ये सारा देखेंगे, यहाँ पर आएंगे, तो हमें क्या बेनिफिट होगा, उसका मेन एम क्या था, ये सब देने का रीजन क्या था। तो जो मेन एम था, जो मेन रीजन था, वो था ये इंक्रीज ट्रेड बैलेंस। सबसे पहले क्या करना है, ट्रेड बैलेंस इंक्रीज करना है। जैसे हम लोग को पता है कि हम लोग इंपोर्ट और एक्सपोर्ट करते हैं, जिसको हमने इसके पहले के चैप्टर्स में पढ़ा था बैलेंस ऑफ पेमेंट, राइट। और हमें पता है कि अगर हम ज्यादा एक्सपोर्ट करते हैं तो हमें प्रॉब्लम होगी, और ज्यादा इंपोर्ट करेंगे तो भी हमें प्रॉब्लम है, यानी दोनों ही सिचुएशन में हमें कभी-कभी लॉस सहना पड़ता है। तो इंपोर्ट और एक्सपोर्ट का जो बैलेंस है वो बनना जरूरी है। अब देखो एक्सपोर्ट करें तो, तो वो थोड़ा अच्छी बात है, लेकिन अगर ज्यादा इंपोर्ट करें तो अच्छी बात नहीं। इस वजह से हम क्या बोलते हैं, अदर कंट्रीज को बोलते हैं आओ इंडिया में रहो और तुम बनाओ चीजों बेचो यहाँ पे, ठीक है, हम तुम्हें फैसिलिटीज प्रोवाइड करेंगे। जैसे अभी हमारे इंडिया में बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजीज, बहुत सारी चीजें ऐसी बन रही है। जैसे मैं छोटा सा एग्जांपल देता हूँ, एप्पल का फोन देखा होगा, आईफोन जो अभी इंडिया में भी बनने लगा, ये पहले इंडिया में नहीं बनता था। तो मेन टारगेट क्या था, जब ये इंडिया में बनने लगेगा तो लोगों को बहुत सारी फैसिलिटीज मिलेंगी। जैसे बहुत सारी फैसिलिटीज का मतलब, एक तो सबसे पहले इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होगा हमारी कंट्री में, क्या इंक्रीज होगा, इन्वेस्टमेंट इंक्रीज होगा। दूसरा, यहाँ पे लोगों को जॉब मिलेगा, और जब जो लोगों को जॉब मिलना शुरू होगा तो जो हमारी एम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम है, ठीक है, किसकी प्रॉब्लम, एम्प्लॉयमेंट की जो प्रॉब्लम है वो क्या हो जाएगा, सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है? मतलब हंड्रेड परसेंट सॉल्व नहीं होगा, लेकिन थोड़ा बहुत तो हमें बेनिफिट मिलेगा कि नहीं। तो ये रीजन था, ठीक है, कि हमने वहां उन लोगों को यहाँ पे अट्रैक्ट किया था। किसको अट्रैक्ट किया था, फॉरेन इन्वेस्टर्स को। क्लियर है इतना? Make Indian producing sectors as equivalent to those of worlds. और हमारा टारगेट था कि भाई हमारे यहाँ पे ऐसे प्रोडक्ट्स बने जो वर्ल्ड क्लास हो। इसीलिए बोला ना कि एप्पल का जो फोन है वो अब इंडिया में भी बनने लगेगा, तो यानी हम आ गए ना लोगों के बराबरी में कि अब भाई एप्पल तो हमारे यहाँ पे ही बनता है, ऐसा बोल सकेंगे ना। अब इनको क्या क्या दिया था, tax incentives granted by law for SEZ to attract investor, जो मैंने अभी क्लियरली एक्सप्लेन किया है कि टैक्स इंसेंटिव्स दिया था, जो यहाँ पे मैंने एक्सप्लेन किया in the payment of taxes initial periods में हंड्रेड परसेंट था, बाद के पीरियड में कितना था, फिफ्टी परसेंट था। तो ये याद रखना है, बाद के पीरियड में कितना था, फिफ्टी परसेंट था। लेकिन ये सारी चीजें देंगे कैसे, ये रहा इसका एक्स्ट्रा बेनिफिट। क्लियर है? तो ये जो मैंने एक्स्ट्रा लिखा वो नोट्स में लिख लेना, ये एम है और ये उनको फैसिलिटीज जो देने वाले थे, ठीक है, ये फैसिलिटीज है। Developed from model of special economic zones of China. अब हमने ये सीखा कहां से, तो ये हमने चाइना से सीखा था कि चाइना वालों ने भी ऐसा किया था, तो हमें आइडिया अच्छा लगा, और हमें किसी का अगर आइडिया अच्छा लगता है तो हमें शर्म नहीं आती भाई, हम कॉपी कर लेते हैं, right. That type of geographical area where economic laws remain different. अच्छा, यहाँ पे एक वर्ड याद रखना है, ऐसा एरिया जहां पे इकोनॉमिक लॉज जो है वो रिमेन डिफरेंट, रिमेन डिफरेंट का मतलब ये है अदर प्लेसेस की कंपैरिजन में थोड़े अलग होते हैं, जैसे कि टैक्स फ्री, ठीक है, 50% टैक्स कौन से एरिया में होता है, तो डिफरेंट हुआ कि नहीं। अगर अदर एरिया में कुछ और है, तुम्हारे यहाँ पे कुछ और होगा, तो बोल सकते हैं ना कि भाई यहाँ पे लॉ है वो अलग चलता है हमारा। क्लियर है? अब कौन कौन से कंट्रीज है जो ऐसा स्टार्ट किए, SEZ बना रहे हैं, Special Economic Zones बनाए हैं, तो उसमें है China, India, Jordan, Poland, Philippines, Russia, North America, ये ऐसे कुछ कंट्रीज हैं जिन लोगों ने Special Economic Zones बनाया है। और इंडिया की अगर बात करते हैं तो इंडिया में बेसिकली अभी राइट नाउ तो वैसे तो 18 और प्रपोज भी हो चुके हैं, लगभग स्टार्ट भी हो गए, लेकिन मेनली जो है अभी 8 है। ऐसे समझो कि 8 जो है वो क्लियरली काम कर रहे हैं। इसमें हम लोग का फर्स्ट है सांता क्रूज मुंबई, तो मुंबई में कौन सा सांता क्रूज है, केरला में कोची, गुजरात में कंडाला और एक गुजरात में सूरत, यानी गुजरात में दो है, ठीक है। तो ऐसे याद रखो, गुजरात में दो जगह, कंडला और सूरत, दो जगह कंडला और सूरत। फिर तमिलनाडु की बात करते हैं तो तमिलनाडु में कौन सा है, चेन्नई। आंध्र प्रदेश में विशाखापट्टनम, वेस्ट बंगाल में फाल्ता और उत्तर प्रदेश में नोएडा। क्लियर है इतना? तो तुम्हें कैसे याद रखना, मुंबई में सांता, सांता क्रूज, केरला में कोची, गुजरात में कंडला और सूरत, तमिलनाडु में चेन्नई, आंध्रा में विशाखापट्टनम, वेस्ट बंगाल में फाल्टा और उत्तर प्रदेश में नोएडा। क्लियर है? ऐसे मत याद रखना सांता क्रूज मुंबई, तो ये थोड़ा आसान हो जाता है, मुंबई क्रूज सांता याद करना। क्लियर है इतना? और अभी इन लोगों ने क्या किया है, न्यू 18 SEZ जो है वो प्रपोज किया। इट मे बी कि वो ऑलमोस्ट स्टार्ट भी हो गए हैं। उनके नाम जो अगर तुम्हें जानना है तो बता देना, मैं कमेंट सेक्शन में लिख दूंगा, ठीक है। हु कैन स्टार्ट, अब क्वेश्चन है कि स्टार्ट कौन कर सकता है। क्वेश्चन अराइज होता है ना भाई कि कौन शुरू कर सकता है, तो कौन शुरू कर सकता है अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे देखो एनी प्राइवेट पर्सन, ठीक है, any private person, government, joint sector, state government और देयर रिप्रेजेंटेटिव्स और फॉरेन इंस्टीट्यूट्स। मतलब ऐसा नहीं है कि फॉरेन वाले ही स्टार्ट कर सकते, कोई भी पर्सन शुरू कर सकता है, लेकिन वही है कि गवर्नमेंट के जो रूल्स एंड रेगुलेशन है वो मानना पड़ेगा। तो याद रखना एनी प्राइवेट पर्सन, कौन कौन शुरू कर सकता है, any private person, any government, ठीक है, any joint sector, any state government और देयर रिप्रेजेंटेटिव्स और फॉरेन इंस्टीट्यूट्स। क्लियर है? But all these SEZ may be control by the government. जो मेन है बात है वो याद ये रखना है कि भाई तुम काम कर लो, हमें दिक्कत नहीं है, लेकिन कंट्रोल कौन करेगा, गवर्नमेंट। क्लियर है? तो ये था आपका SEZ के बारे में। आई होप कि आपको ये समझ में आ गया होगा Special Economic Zones, ठीक है। अगर फिर भी कोई भी डाउट, कोई भी दिक्कत, कोई भी समस्या रहती है तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, जो भी होगा आप शेयर कर सकते हैं। अगर आपको ज्यादा बातें करनी है तो टेलीग्राम ग्रुप है, बातें मतलब शेयर ज्यादा करना है तो टेलीग्राम ग्रुप है आपके पास, क्लियर है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। बाद में फिर भी कोई समस्या रहती है तो आप बिंदास बता सकते हैं, जैसे भी होगा कॉन्टेक्ट करते रहेंगे हम लोग। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you so much and have a good day. और नेक्स्ट टॉपिक हमारा रहेगा importance of small scale industries, one of the most important topic, और इस चैप्टर का सबसे आईएमपी क्वेश्चन, ठीक है, Industrial Sector का सबसे आईएमपी क्वेश्चन है importance of small scale industries. तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए thank you so much and have a good day.